1-1-2014 को share price थी और index था 6 साल बाद share price थी और index था lockdown में जब lowest point पर market थी तब 23 मार्च 2020 को share price थी और index था और current price है और index है अगर हमें निफ्टी के मुकाबले बहुत ज्यादा कमाई करनी है तो हमारे stock में 4 बाते होनी चाहिए एक, लंबी एउदी में share price बढ़ती रहनी चाहिए दो, जब market में बड़ी गिरावट आती है तो हमारा stock ज्यादा नहीं गिरना चाहिए निफ्टी के मुकाबले तीन, जैसे ही market recover होती है हमारा stock तेजी से recover भी करना चाहिए निफ्टी के मुकाबले चार, हमारा share अपने sector का top share होना चाहिए इस वीडियो में हम देखेंगे कि हमारा share nifty से better है या नहीं यानि कि पहले 3 points इस वीडियो में देखे जाएंगे अगर आपको sector का top share चुनना है तो उस वीडियो की link डिस्क्रिप्शन में दी गई है 1-1-2014 को 1 लाग रुपए इस share में इन्वेस्ट किये 6 साल बात 1-1-1-2020 को इस share में इन्वेस्ट किये हुए 1 लाग रुपए हो गए March में इस investment की value हो गई और current share investment की value है 1-1-2014 के दिन 1 लाग रुपए इन्वेस्ट किये 6 साल बात 1-1-2020 के दिन इन्वेस्ट किये हुए 1 लाग रुपए हो गए March 2020 में इस investment की value हो गई और current Nifty 50 investment की value है share में appreciation ज़्यादा हुआ है इसलिए first point share ने जीत लिया है Second point share ने जीता Third point Nifty ने जीता Overall share जीता यही figure चार्ट में देखते हैं यही एक लाग रुपए की अगर हमने 8% interest से fix deposit की होती तो आज उसकी value हो गई होती FD के 8% के मुकाबले Nifty ने कितने percentage का return दिया यह share ने कितने percentage का return दिया आज अगर किसी को एक लाग रुपीज इन्वेस्ट करने है तो वो क्या करें यह stock में इन्वेस्ट करें Nifty 50 stocks में इन्वेस्ट करें या FD में इन्वेस्ट करें यह share के और Nifty के annualized return percentage हमने देखें वही return percentage अगर भविश में भी continue होंगे तो एक साल के बाद क्या होगा झाल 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 Thank you.